दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल सिधार्त ऑनलाइन कोचिंग में हम लोग पढ़ रहा है थार्ड येर का फर्स्ट पेपर रिलेटिविटी से रिलेटेड सब टॉपिक्स पढ़ चुके हैं तो उसी क्रम में अगला टॉपिक जो है वो है 1686 की बात करते हैं जब आइसेक न्यूटन सर ने तीन नियम दिये तो तीन नियम जो दियो तो वह सामान निगतियों के लिए तो बहुत फित बैठें जैसे जब हम डेली लाइफ में जो भी वर्क करते हैं जो भी चीजें करते हैं उस पर रहुत फिट बैठें लेकिन दो सा तो रिलेटिविटी की थियरी के बाद बहुत अचानक परिवर्तन आया एक नई दुनिया खुली पूरे फिजिक्स के वैज्ञानिकों के लिए आम जनता के लिए और भी लोगों के लिए कि इन्होंने जब रिलेटिविटी से रिलेटेड नए नए थियरम दिये जिसमें तीन बाते थी पहला लेंध कॉन्ट्रेक्शन जब कोई ऑब्जेक्ट बहुत हाई वेलोसिटी से मूव करता है तो उसके लेंध में कमी का आवास होता है तो वो था लेंध कॉन्ट्रेक्शन दूसरा है time deдиलेशन और तीसरा मास वर्येसन थो मास भी बढ़ जाएगा जब कोई ऑब्जेक्ट हाई-वेलोसिटी से मूव करेगा वैलाल आज कि लेक्शेर में हम लोग बात करेंगे time Connection से कोई object जब high velocity से Ampereaster Velocity of s बतलת है Clean के लगबग लगबग जब पहुचने लगता उसके आसपास पहुचने लगता और उस Smart से वो गतिक करता उस वेलोशीटी से मूफ करता तब हम देखते हैं कि उसमें टाइम जो हैлом स्के थोड़ा स्लो हो जाता है इसी टापिकों में पढ़ना है जिसे का गया टाइम डिलेशन इसका मतलब यह है कि टाइम जो है वो एपसोलूट नहीं है टाइम एपसोलूट नहीं है जबकि यह रिलेटिव है तो 1906 की क्या बात करें इससे पहले सदियों पहले भगवान गौतम ब रिलेटिविटी सही बात है उन्हों ने भी स्मझाए था श्रूट के अचल आपने पसंदीदा व्यक्ति के साथ हो तो वह समय ठेड़ा तीज गुजरता है और जब आप किसी बोरिंग व्यक्ति के साथ हों जिसे पसंद नहीं कर पार हैं उसकी बात को केवल जहलना है जैसे बोरिंग लेक्चर्स को सुनना है तो आपको लगता है कि वह 40 मिनट का है नहीं बीद पार रहे हैं बाकी अगर आप इसी पसंदीदा व्यक्ति के साथ हो तो वह 40 मिनट लगता है कि 5 मिनट में ही व्यतीत हो गए यह सब बात रिलेटिवेटी किया है तो उससे पहले बात हो चुकी थी लेकिन इसे प्रूफ और निमेरकल्स और इसे आकड़ों के साथ प्रस्तुत किया गया और 1906 में जब इसे प्रस्तुत किया गया तो पैज्ञानिकों के लिए एक नई दुनिया नई चीजों का नई दुनिया खुली अब इस बात को समझने के लिए कि टाइम कैसे टाइम तो जितना तेज चल रहा है उतना तेजी चल रहा है जैसे यह कोई घड़ी है रिस्ट वाच अगर इसकी बात करें तो यह जिस हिसाब से चल रहे है वही टाइम की गति है लेकिन यह डेली लाइफ में हम लोग थोड़ गड़ जाएगी उसमें समय धीरे धीरे व्यतित होगा तो हम हमारे समझ से तो आधा गंटा ही हुआ लेकिन वहां पे क्या होगा लगबग 20 मिनट ही बीते होंगे दूसरे फ्रेम आफ रेफरेंस में इस बात को समझने के लिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम लोग मान लि यह समझ में याता पूरब की दर है पक्सिंग की दर है तो फ्रेम आफ रेफरेंस से मिलाते हैं अच्छा आई खेड की खेड की दर है खेड की पूरब दिसा में थी तो फिर सब कुछ आटोमेटिक एड़ेस्ट हो जाता है लेकिन अगर हम लोग किसी मार लिया गया वेहिकल कुछ फ्रेम आफ रेफरेंस की जरूत होगी इसकार में तो नहीं तो पाएंगे इसके लिए दूसरा एक वेहिकल बना रहे है इस टाइप को वैं मान लिया गया इस टाइप की कोई गाड़ी है और इसमें सांग को खाना पीना खापी कि तो अगर इसके खिड़कियां बंद हैं तो यह बात हमें जर्क या फिर एक दम स्मूध एगर रोट पर चल रहा हो तो हमें समझ में ही नहीं आगा कि यह हम मोशन में किरेश्ट में हैं क्या हो रहा है कोई पता ने अब उसके बाद अगर यहां से खिड़कियों को ऊपन कर तो हमें इतना ग्यान है कि प्राइमरी की कख्षाओं में पढ़ा दिया गया है कि अगर पेड भी चलते होते कितने मजह हमारे पैड़ में चलते होते तो पूर हम आधार पीजह लगाते हैं इसके पीछे का यह चल नहीं रहा है और आगे की और हम मुव कर रहे हैं तो पीचे की और जा रहे हैं तो फिर मंदाजा लगा लेते हैं कि यह पेड़ सड़क किनारे के घर जो पीशे की और भाग रहे हैं मतलब हमारा वेहिकल आगे की और चल रहा है तो इसे समझने के लिए हमें जरूद पड़ी एक फ्रेम आफ रेफ्रेंस की अगर यह फ्रेम आफ रेफ्रेंस नहीं होता तो हम यह बात नहीं समझ में आती जैस अगर अपनी चलती तो समझ में नहीं आता कि अपनी चली यह चली हमें आबास होता है कि यह चल रही है या फिर अगर अपनी चल रही होती है और हम अगर इधर देख रहे हो तो हमें लगता है कि यह वाली चल रही है अगर यह प्रतित होगा कि यह वाली जो रुकी हुई ट प्लेटफॉर्म की तरब देख लें तब समझ में आता है कि प्लेटफॉर्म रुका हुआ अर्थात हमारी चल रही है तो फिर उसके बाद यह समझ में आ कि हम लोग ही चल रहे हैं अगर प्लेटफॉर्म की और न देखा जा तो यह समझ में नहीं आता कि यह वाली ट्रेन चल रही है या फिर यह वाली ट्रेन चल रही है जब यह ट्रेन इधर से गुजर जाती जब इसके लिए कुछ रूखी हुई चीज फ्रेम आफ रेफरेंस मिल कि यहे नहीं कि यहां बात करें कोई ऑब्जेक्ट माल लिया गया आपजेक्ट की क्या बात करें ऑबजेक्ट में रोकेट ही रहेगा तो यह कोई क closer जो है कि ऐडो सिटी से अगर कर रहा है है रिट धिसमें कोई व्यक्ति बैठा वह है इस रोकेट में अगर कोई वेक्ति है और यहां अर्थ भी कोई से उब्ढल करने वाला यहां विक्ति हो गया तो इन दोनों में पढ़ना है टाइम डिलेशन और यह ऐसा क्यों होगा क्योंकि आइंस्टीन ने दो पॉस्चुलेट्स दिये थे पहला कि सभी जो लौ है सभी फ्रेम आफ रेफरेंस में एक तरह भी हैप करते हैं और दूसरा लौज जो दिया था कि स्पीड आफ लाइट सभी इनर्सेल फ फेका जाए इस प्रकार से तो यह जाएगा और लाइट ही को अगर भेजा जाए लाइट को यहां से लाइट अगर लाइट क्लॉक से यह ट्रांसफर किया गया लाइट ऊपर से रिफ्लेक्ट होके नीचे की हो रहा रही तो कुछ नो कुछ इसमें टाइम लगेगा लेकिन जब यह माइकलसन मोले एक्सपरिमेंट में जिस प्रकार से हम लोग पड़ें यहां लगा दिया गया लेकिन यह बहुत हाई वेलोसिटी से जा रहा है तो पूरा मोमेंट आगे की और हो रहा तो यह सीधे जाकर इसे टकरा के आएगा तो है नहीं क्योंकि जब इसे ट्रांस क्या जाएं लेट कियाजा तो यह क्या होगा टाइम की वैलू यहां पर अब यह कहा गया कि टाइम की इस पीड आफ लाइट जो है वहर जगह एक बराबर है तो स्पीड आफ लाइट है इसे ज्वादा डिस्टेंस ट्रावल करना पड़ा उस वज़ह से यहां क्या प्रतीत होगा कि time की value कम हो गई और यहां से देखने पर यहां लगेगा यहां से देखने पर जितने टाइम होगा उसके comparison में इस जगह पर time की value कम हो जाएगे अगर इसे प्रूफ से देखें तो यह यह light ही है और light की speed होती है माल यहां से देखा जा रहा है तो यहां से यहां तक जाने के लिए इसके द्रेवल distance अगर यह light जा रही है लाइट टी टाइम में पहुंच रही है तो यह distance हो जागा distance is equal to velocity into time यह हो गया city और जब यह पूरा का पूरा यह rocket क्या पूरा इसे apparatus की तरह अगर treat करें तो यह पूरा आगी के और forward direction में इधर की और move कर रहा है और इसकी velocity अगर वी है तो यहां से यहां तक के लिए माली आ गया टी टाइम में यहां से यहां तक यह चला यह हो गया वी टी अब इसमें जो count हो रहा है इसमें की जो चीजे इसे अगर find करें तो इसे calculate करने के लिए यह अब जो व्यक्ति इस में जो व्यक्ति रॉकेट में बैठा है वो गर देखेगा तो light उसे क्या लगेगी यह लाइट ऐसे जा रही है टकरा के वापीस आ रही है तो उसके लिए अगर time को t0 consider करें तो उसके लिए distance हो जाएगी ct0 यह हो जाएगा ct0 तो अब उसके बाद यह ct हो गया यह vt हो गया ct0 टाइम है इस frame of reference के लिए rocket के अंदर जो व्यक्ति बैठा उसके लिए time है और यह ct हो गया यहां से time हो गया जो व्यक्ति दूसरा observer तो अगर इसमें देखा जाए तो यह right angle triangle बन रहा है right angle triangle में क्या होत अगर इसे solve करें सी टी का इसकुआर इस एकल टू बेस का स्कुआर टी का स्कुआर इस इकल टू यहां से सी टी नौट का स्कू आइस कूर सब का स्था स्वारी तो यह है स्क्राइब तो इस पूरे टम को इधर भेस दिये यह हो गया मांश इधर आके और इस इक्वाल टू इधर आ इधर से क्या कामन मिल रहा हमें कामन मिल रहा है क्वार टी स्कौार कामन ले लिए गया यह हो गया इस प्रकार से हैं टी स्कॉार के अगर फांड करें तो d2 हो जाएका किसल लिखें तो टी स्काउड चल यहां तक मिलीघ्या गया कि अब डो कॉमल लेना यहां तो फिर से पूरा का पूरा लिखना है यह होग useless c2 t2 is equal to v2 t2 plus c2 T0 square इस ट्रम को अगर इधर लाएं यह हो गया c2 t2 minus v2 t2 is equal to c2 t0 sqr area इ Venice e कामन्न tua si qa t2 तो यहां से बचा one minus the square upon यहां से टो t2 तो common मिल गया सी स्कॉार इसमें है है यह नहीन से स्कॉार नहीं है मतलों नहीं है यह हो गया इदर C square T naught square, C square से C square cancel हुआ, T square की value में मिल जाएगे, T square is equal to हो जाएगा, T naught square upon, upon ये वाला term इदर upon में आगया, 1 minus B square upon C square, अब अगर T की value चाहिए तो इदर ये under root हो जाएगा, T is equal to, इसका square हो गया, T naught by, ये हो गया, under root 1 minus B square upon C square, अब इसकी value होती ही 1 से कम, अब 1 से कम value से अगर divide करें, तो ये value बढ़ जाएगी, मतलब क्या हुआ, time जो है, वो delay हो गया, लेकिन ये जो process था, इससे हमें नहीं करना है, हमें करना है, lawrence transformation equation से, क्योंकि इस दनी मैनल से, इसी लिए इसे पढ़ाया गया, और इसे रखा गया है, ताकि हम लोग क्या करें, lawrence transformation से, तो time के बारे में बात करें, तो अगर कोई object बहुत high velocity से move कर रहा है, तो उसमें क्या होता है, apparent time में ऐसा लगता है, कि उसके time में कुछ कमी आ गई, उसका time जो है, दूसरे frame of reference से देखने से बढ़ जा रहा है, और जो original time में घड जा रहा है, मतलब इस सिप में क्या होगा, कि time की value घड जाएगी, जो ब्यक्ति जमीन पर बैटके या observe कर रहा है, दूर से देखके, उसे वो समय जादा लगेगा, मतलब वहाँ पे तो घड़ी सामान ने चल रही है, लेकिन जब कोई object बहुत जादा velocity से move करेगा, तो उसमें time के लिए क्या होगा, time की value घड जाएगी, म और दूसरा frame of reference हो गया, s dash, तो एक frame हो गया, s, और दूसरा frame of reference हो गया, s dash, शुरुवात की अगर बात करें, तो दोनों का जो origin है, o और o dash, first frame of reference अगर s है, तो इसके coordinates बना लिए गया, इसके axis हो गया, x axis, y axis, z, और दूसरा frame of reference, s dash के लिए, इसके लिए हो जाएगा, x dash, y dash, z dash, तो हमें time relation का proof करना, ये बात हम समझ चुके हैं, कि time interval जो absolute नहीं है, बलकि क्या ये, ये प्रभावित होता है, relative motion से, ये सब बात समझें भी गए, ये का line लिए, अब consider करते हैं, consider two frame of references, s and s dash, दो frame of reference हो गया, ये हो गया frame of reference s, जो की race में और दूसरा frame of reference हो गया, इधर पर ये हो गया, s dash, जो की motion में, ये था s, और दूसरा हो गया, s dash, ये motion में इधर की और move कर रहा है, भी velocity से, तो time clock की बात करें, time clock एक place कर दिया गया, time clock प्लेस कर दिया गया, दोनों के लिए हमें relative motion find करना, तो relative motion की according हमें time relation find करना, तो एक heading की बात करें, तो जीसे का नाम है, proper time interval, एक point की बात करते हैं, दिख लिए, ये proper time interval, proper time interval, तो अब दो frame of reference माल लिए, अभी समझते है, proper time interval होता क्या, दो frame of reference माली, एक frame of reference, एक frame S है, दूसरा frame S dash है, दोनो T is equal to T dash पे, दोनों को एक दूसरे के साथ coincide कर रहे थे, दोनों का origin एक पॉइंट पर लाई कर रहा था, O और O dash दोनों एक कहीं बिंदू पर थे, ये shift करके आ गया, लेकिन time के साथ साथ ये, जब constant velocity V से, मतलब जो की approach कर रही है, velocity of light C, उसके आसपास light से, अगर ये आगे की और move करना शुरू हुआ, तो दोनों में हम time interval को calculate करते है, time interval दो ticks calculate करेंगे, एक watch place कर दिया गया, दोनों के लिए प्रॉपर टाइम के बाद, दो टिक्स, दो पल, दो छडों के बीच का time calculate किया जाएगा, अगर ये time moving frame से, मतलब जो dynamic frame of reference है, मतलब S' से calculate किया जाए, इसी के हिसाब से इसी में गड़ी रख्यागरी से calculate किया जाए, तो S' से अगर time calculate किया जाए, जो frame of reference move कर रहा है, अगर उसी से time calculate किया जाए, तो इसे कहा जाता है, प्रॉपर time interval, ऐसे कहेंगे T not, तो proper time interval T not is equal to, क्या हो जागा, यह किस से measurement हो रहा है, यहाँ पर, यहाँ पिए measured किया जा रहा है time interval जो है, वो S' frame में, तो S' frame में यह लिखा जाएगा, टी टू डेस, माइनस, टी वन डेस, हम बात याद रखेंगे यह, कि यह जो time interval measure किया जाएगा, वो, उस frame of reference मिजर किया जाएगा, जो कि moment में, जो कि dynamic condition में, जो कि move कर रहा आगे क्यों है, तो एक तो point यह हो गया, दूसरा improper time interval मतलब जो observer, जो अर्थ पर observer रुका हुआ है, अगर वो मिजर करता है, तो उसे का जाता improper time interval improper time interval जैसे प्रोपर लेंध था वैसे प्रोपर टाइम इंटर्वल हो गया, improper time interval जैसे time duration था, जैसे length contraction था, वैसी time duration के लिए रहेगा, improper time interval, तो यह हो गया T, T is equal to क्या हो जागा, यह हो जागा T2 minus T1, यहां तक तो यह दोनों expression समय मिल गया है, इसे मालिया गया एक पेसा number one और इसे मालिया जाएक पेसा number two, यह frame of reference S से मिजर किया गया है, दो टाइम पे, टिक्स, दो टाइम पे, दो छोड़ों पे इसे मिजर किया गया, दोनों को सब transformation equation, लॉरेंट जी, transformation equation, अगर यह नहीं जानते हैं, तो पिछले lecture में यह है, वीडियो में, प्लेलिस्ट में जाके सर्च करके इसे समझें, तो लॉरेंट ट्रांस्फोर्मेशन equation क्या होता, यह हम लोग बढ़ चुके हैं, यह होता है, X dash is equal to X minus VT by root 1 minus V square upon C square, दूसरा होता, Y Y dash is equal to Y, Z dash is equal to Z, T dash is equal to T minus VX upon C square by root 1 minus V square upon C square, तो इसी से मिलता है, हम लोग एक और expression पढ़ें, इन्वर्स लॉरेंट ट्रांस्फोर्मेशन equation, तो इन्वर्स लॉरेंट ट्रांस्फोर्मेशन equation की बात करें, तो उसमें होता है, X is equal to X dash plus VT by root 1 minus V square upon C square, Y is equal to Y dash, Z is equal to Z dash, और T is equal to T dash plus VX upon C square, तो हमें यहीं चाहिए भी calculate ही करना है, तो जब इसे calculate करना है, तो इसे calculate करने के लिए क्या करें, हमें चाहिए इन्वर्स लॉरेंज ट्रांस्फोर्मेशन एक्वेशन तो इन्वर्स लॉरेंज ट्रांस्फोर्मेशन एक्वेशन लिख देते हैं तो यहां लिख देते हैं इन्वर्स में तो टी एटी वन और टीटू के लिए वैलू चाहिए अगर तो यहीं लिख ले रहे हैं टीवन इस इकल टो हो जाएगा टीवन डेस प्लस बी एक्स बाइट सी स्कॉर आप यह दो नो वैलूस एक्वेसिन नमबर दो में रखने पर पुटिंग दे वैलूस आफ टीवन एं टीटू इन एक्वेशन नमबर टू लिख दे रहें पूटिंग दरआलूस आउट अ टी 1 and T2 in equation 2 equation 2 2 is equal to हो जागा टी टू की वालु यहां है क्या है टी टू की वालु यह T2 डैस ब्लॉस VX by C square by root 1 minus V square upon C square फिर T2 minus T1 minus T1 की वैलू है T1 dash plus VX upon C square यहुगा T1 dash plus VX upon C square by root 1 minus V square upon C स्क्राइब अब उसके बाद अगर देखें further solve करें तो यह हो गया आपन रूप 1 minus V square upon C स्क्राइब सेम तो सेम है दोनों में लिख लिए ऊपर क्या बचा यह हुआ T2 dash plus VX by C square यहां से माइनस T1 dash यह माइनस VX by C square तो VX by C square से VX by C square cancel हुआ यह बचा क्या यह बचा T2 dash minus T1 dash by root 1 minus V square upon C square अगर T2 dash minus T1 dash की वैलू हम जान रहे हैं क्या वैलू है T2 dash minus T1 dash की यह वैलू है T0 तो यह इसकी जगह क्या लिखा जा सकता है ती नोट अगर रखें तो T की वैलू क्या हो जाएगी कि T is equal to हो जाएगा T0 by root 1 minus V square upon C square और 1 minus V square upon C square की बात करें तो यह है V की value V की value speed of light से कम ही रहेगी यह value कम यह value ज्यादा करें यह value होगी कम एक से कम एक में से एक से कम अगर value घटाएं तो थोड़ा सा कुछ बचेगा कुछ बचेगा जिसका square root अकर find करें तो वह value आएगी point में point की value से अगर इसे divide करतें तो यह value बढ़ जाएगी तो यह value बढ़ जाएगी इस सिंसी लूब का गया Time degeneration इसके लिए पूरा Erást करके देखते हैं कि में तीम केसे तो टाइम डिलेशन का फॉर्मूला में मिल गया टी इकल टी नाट by root वन मैज वी स्कुरे अपवोन सी स्कुरे डे तेंट का आगे गए तो टाइम डिलेशन का इसी में क्लॉक है यह मार लिया क्या कोई रॉकट है इस प्रकार से यह रॉक अई हम घो गया इसी प्लॉक RAM capitalism कर रही तो अगर इस में क्लॉक कर रहा है और है अगर शेटिक कल दिए केले गाल के आसे कोуль हुआजगीलोफ कर कर रहा है उसकी वालू इसमें प्लेस करते हैं तो यह जाएगा टी इकल टू टी नॉट बाइड रूट वान माइनस वी बाइसी का स्कॉर वी बाइसी का होली स्कॉर अब यहां पर क्या गई टेंस टू जीरो बहुत कम वेलोसिटी अगर प्रकास की चाल के भी आप पे देखा जाए तो प्रक माली आगया चल रहा है एक शुलामाज की स्पिड से यह तो यह विदा बहुत कमी वेलोसिटी यह 500 किलोमेटर प्रती घंटा है तो वह क्या हुआ बहुत कम वेलोसिटी तो इसके लिए वीवाइसी टेर्स जीरो अब वीबाइसी की वालू जीरो गई तो यह माइनस जीरो मतलब यह बन और वन का अंडरूट वाट टी इकल टू क्या होगा टी नॉट मतलब इसमें जो वाच्छ है जो घड़ी है वो क्या होगी वह सेम टू सेम वही टाइम मिजर करेगी जो अब्जर्वर की घड़ी मिजर कर रही है अर्थात यह होगा कि दोनों घड़ केस्टू की बात करते हैं जब वी इस नियरली इकल टू सी वी इस नियरली इकल टू सी तो पूरा पूरा इकल नहीं है इसके लगबग लगबग बराबर तो लगबग लगबग बराबर जैसे स्पीड आ फ्लाइट है 3 x 10 to the power 8 तो यह हो जाएगा 1.5 x 10 to the power 8 इतना यह तो इ कुछ value बचेगी 1 से कम ही बचेगी और वन जह कंद चीज से अगर इसे Divide किया जाए 1 ही जाएगी जएक पर हो जाय है चीनोट की वेलू माल लेंगे पाँच है ती नौट की वैलू माल लिया गया 10 पी नॉट इसकी वैलू 1 से कम आई है तो देखें तो टी इस इकल टू हो जाएगा टी नॉट मतलब 10 बटे अगर इसे क्या करें एक से कम आया है माल लिया गया 0.5 0.6 0.7 0.8 ही माल लिया जाए 0.8 है डिवाइड करें अगर इसे 10 का उपर नीचे multiply करते हैं यह होगया 10 10 यह होगया 100 बाइट पतलब यह डिवाइड हो गया तो यह फोर से डिवाइड हो जागा 25 बाइट उ मतलब यह होगया 12.5 तो यह क्या हुआ यह जो टाइम कम वैलू से डिवाइड करेंगे तो उसकी वैलू बढ़ना तो क्या होगा टाइम की वालू यहां पर बढ़ गई तो यहां पर क्या हो जागा टी इस ग्रेटर दैंड टी नॉट मतलब क्या होगा कि जो घड़ी जो मूफ कर रही है फ्रेम आफ रेफ्रेंस एस डेस के साथ उसके कंपरीजन में जो अब्जर्वर उसका टाइम बढ़ जागा टाइम डिले हो होगा और तीसरा के जो इंग तीसरे केस की बात करते हैं इस इकल टू सी एक्दम विलोसिटी आफ रॉकेट या फिर कोई भी स्पेस से उसकी वेलोसिटी अगर स्पीड आफ लाइट के बराबर होगे तब देखते हैं इसी केसन का क्या हस्र होता यह हो गया टी इकल टू टी मतलब होजाएगा इन्फायनाइट मतलब की वेलूटि इस इकल टू होजाएगा जीरो घडिये घडी रुख जाएगे जो यह जो मूविंग फ्रेम आफ रेफ्रेंस में मतलब इस स्पेस सीप में जो घवाच मूफ कर रही है वो एकदम से रुख जाएगी यहां पर टाइम बढ़ेगा ही नहीं अगर स्पीड अफ लाइट से कोई वक्ती ट्रेवल करता है और किसी रॉकेट से तो वो कभी बूढ़ा ही नहीं होगा उसके लिए समय रुक जाएगा जो ऐसा था वो वैसा ही वापिस आएगा चाहे जितने दिनों बाद वापस लोट के धरती पर आए बसरते बसरती है कि उसे उड़ना चाहिए कि इस स्पीड से विद्ध स्पीड आफ लाइट तो जो कि संभव है नहीं तो इस इसके नुमेरकल्स के साथ मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग